हिंदी सिनेमा को लेकर आए दिन कई filmmaker निशाना साधते रहते हैं। नमस्कार, मैं अदिति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari मीडिया। आजकल मूवी कंटेंट को टारगेट करते करते कुछ लोग bollywood को टारगेट करते हैं। इसी बीच इंडस्ट्री के मशहूर गीतकार और निर्देशक रह चुके gulzar ने हिंदी फिल्मों पर निशाना साधा। भारतीय सिनेमा घर का स्तर बदलते वक्त के साथ काफी बदला है। फिल्मों का अंदाज और कलाकारों का टशन पहले से काफी अलग हो चुका है। एक सेक्शन bollywood के इस डेवलपमेंट को सपोर्ट करता है, जबकि दूसरा सेक्शन अभी भी ऐसा मानता है कि हिंदी सिनेमा में आज भी वही पुरानी थीम पर बनी फिल्मों का निर्माण लगातार किया जा रहा है। इस मामले में मशहूर गीतकार और निर्देशक gulzar का नाम शामिल हो रहा है, जिन्होंने आधुनिक bollywood फिल्मों की जमकर आलोचना भी की। प्रसिद्ध कवि के तौर पर हाल ही में gulzar ने साहित्य अकेडमी के लिटरेचर फेस्टिवल के उनतालीसवें एडिशन संवत्सरा लेक्चर में भाग लिया। इस दौरान उन्होंने भारतीय सिनेमा पर निशाना साधते हुए बताया गया कि हिंदी सिनेमा आज भी शुरुआती दौर के सिनेमा जाल में फंसा हुआ है। चलिए अब जानते हैं कि माचिस filmmaker ने भारतीय सिनेमा को लेकर क्या कहा। उन्होंने विस्तार से कहा कि गुजरे दौर की तुलना में ध्वनि और संवाद का तरीका काफी बदल गया है, लेकिन कहानियों का सार फिल्मों में अभी भी वही है। अत्यधिक संवाद, गाने और झगड़ों का वही घिसा-पिटा पुरानी बातों वाला फिल्म में लगातार दोहराया जा रहा है। दुर्भाग्य से आज भी हम आलम आर और हंटर वाली की तरह सब कुछ वैसे ही चलाए जा रहे हैं। इस तरह से gulzar ने हिंदी फिल्मों की कहानी को सार को लेकर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त की। कुल मिलाकर उनका कहना था कि वे आधुनिक दौर में मूवीज की कहानी को कमजोर कड़ी के तौर पर देख रहे हैं। नवासी वर्ष के gulzar ने अपने करियर के दौरान कई शानदार गीतों को लिखा है, जिन्होंने आज भी लोग काफी ज्यादा पसंद करते हैं। बतौर गीतकार उनके पॉपुलर सॉन्ग हैं जय हो, सौ दर्द, दिल तो बच्चा है, सजदे आदि। इसके अलावा एक निर्देशक के रूप में भी उन्होंने काफी ज्यादा अच्छी फिल्में बनाई हैं, जो कि है माचिस, हुतुतू, कोशिश, परिचय, अंगूर और आंधी जैसी कई मूवियों का डायरेक्शन भी किया है। आज के लिए बस इतना ही। ऐसी न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari मीडिया के साथ। धन्यवाद।